ਗਊ ਮਾਤਾ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਦੇਖੇ ਹੋਣਗੇ, ਪਰ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਨੌਜਵਾਨ ਸ਼ਿਵਰਾਜ ਸਿੰਘ ਸ਼ੇਖਾਵਤ ਕੁਝ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਗਊ ਨੂੰ ਪਿਆਰ। 28 ਸਾਲਾ ਨੌਜਵਾਨ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸੰਤ ਸ਼ਿਵਰਾਜ 5 ਲੱਖ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਘਰ ਪਰਿਵਾਰ ਛੱਡ ਕੇ ਪਿਛਲੇ 1 ਸਾਲ ਤੋਂ ਪੈਦਲ ਭਾਰਤ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਗਊ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਗਊ ਨੂੰ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪਸ਼ੂ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈਲਪਿੰਗ ਹੈਂਡ ਸੁਸਾਇਟੀ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਵੱਲੋਂ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਧਾਨ ਐਡਵੋਕੇਟ ਧੀਰਜ ਸ਼ਰਮਾ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਹੰਤ ਧਰਤੀਨਾਥ ਮੰਦਰ ਪਹੁੰਚੇ ਸ਼ਿਵਰਾਜ ਸਿੰਘ ਸ਼ੇਖਾਵਤ ਦਾ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਸੰਤ ਸ਼ਿਵਰਾਜ ਸਿੰਘ ਸ਼ੇਖਾਵਤ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਗਊਸ਼ਾਲਾ ਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪਦ ਯਾਤਰਾ 2 ਸਾਲਾਂ ਤੱਕ ਰਹੇਗੀ। ਇਸ ਯਾਤਰਾ ਤਹਿਤ ਚਾਰ ਧਾਮ ਅਤੇ 12 ਜੋਤੀਲਿੰਗਾਂ ਦੇ ਵੀ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮਾਂ ਗਊ ਵਿੱਚ ਕਰੋੜਾਂ ਦੇਵੀ ਦੇਵਤੇ ਨਿਵਾਸ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਗਊਆਂ ਦੀ ਹੱਤਿਆ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਨਰਕ ਵੀ ਨਸੀਬ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਕਿ ਗਊਆਂ ਨੂੰ ਗਊਸ਼ਾਲਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣ ਲਈ ਵਿੱਤੀ ਸਹਾਇਤਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ।
जय गौ माता, जय गोपाल। मैं शिवराज सिंह शेखावत, जयपुर, राजस्थान से। 11 दिसंबर 2021 को रामेश्वरम तमिलनाडु से पदयात्रा प्रारंभ की। यह यात्रा ढाई वर्ष तक चलेगी और इस यात्रा के दौरान चार धाम बारह ज्योतिर्लिंग के दर्शन भी किए जाएंगे। और अभी तक मैंने तेरह राज्यों की यात्रा कर ली है। अब पंजाब में एंटर हुए हैं, चौदहवां राज्य है। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार, यूपी, उत्तराखंड, हिमाचल, जम्मू कश्मीर होते हुए अब पंजाब में एंटर हुए हैं। इस पदयात्रा का उद्देश्य है कि गौवंश को, देसी गौवंश को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा मिले, गौ हत्या पूर्णतः पूरे भारत में बंद हो और गौ माता को एक राष्ट्रीय दर्जा मिले, इसके लिए ये पदयात्रा की जा रही है। मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, 2017 में पास आउट हूँ महर्षि अरविंद कॉलेज जयपुर से, राजस्थान टेक्निकल यूनिवर्सिटी कोटा से। और उसके बाद में मैंने जॉब भी किया। और फैमिली को देखो, आज कोई भी व्यक्ति निकलेगा फैमिली को छोड़ेगा तो जाहिर सी बात है एक दो दिन तो आप फैमिली की तरफ से ऑब्जेक्शन होगा, लेकिन बाद में फैमिली का पूरा सपोर्ट है अभी भी मेरे को। और फैमिली बोल रही है कि अच्छा है, आप अपने धर्म के लिए काम कर रहे हो, आप कुछ गलत रास्ते में तो जा नहीं रहे, तो फैमिली का फुल सपोर्ट है मुझे। अलग अलग राज्यों में जाके अलग अलग लोगों से मिलना, वहाँ की मीडिया से मिलना, वहाँ की गौशालाओं की कंडीशन देखना और उन सबको देसी गौवंश को बढ़ावा मिले और सब युवा जनरेशन वाले हैं वो, और जो भी हमारे पीढ़ी में जो नौजवान आ रहे हैं, छोटे बच्चे हैं, उन सबको गौशाला ले जाया जाए ताकि लोग बाग बचपन से ही गौशाला से जुड़ना प्रारंभ करें, ताकि उनके मन में वो भाव बचपन से पैदा हो गौ माता के प्रति, ताकि वो बड़े हो उसके बाद में उन्हें गौशाला में जाने में शर्म ना आए। सहमत नहीं हूँ, चाहे कोई सा भी स्टेट हो, गवर्नमेंट सिर्फ कहती है, उनकी कथनी और करनी में बहुत फ़र्क है। गवर्नमेंट कहती है कि हम गौशाला वालों को इतना फंड देते हैं और वो देखा जाए तो सरकारी गौशालाओं में भी वो फंड, वो चारा पहुंच नहीं पाता, प्राइवेट की तो बहुत बात दूर की है। तो मैं अभी पंजाब हूं तो मैं पंजाब सरकार से भी हाथ जोड़ के निवेदन करना चाहूँगा कि गौ माता के लिए जितनी अच्छी से अच्छी व्यवस्था हो पाए चारे की, वो आप व्यवस्था करवाएं। क्योंकि काफ़ी देखता हूँ मैं प्राइवेट कंपनीज़ वगैरह में भी, फैक्ट्रियों में भी जो अपने गेहूं का चारा होता है उसको यूज़ किया जाता है पैकिंग वगैरह मटेरियल में, तो उसको आप सिर्फ और सिर्फ गौ माता के लिए यूज़ करें और चारे की रेट कम करें ताकि उसको बढ़ाए नहीं। और गवर्नमेंट की तरफ से हर राज्य में प्रावधान किया जाता है कि पर गौ माता के लिए पर डे के हिसाब से पचास रुपये, साठ रुपये आपको अलोकेट किए जाएँ। तो मैंने हर राज्य में देखा, किसी में वो सुचारू रूप से व्यवस्था चलती है, किसी में नहीं चलती। और पंजाब में तो काफ़ी गौशालाओं में प्राइवेट में गया, बोलते हैं हमारा गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी फंड नहीं मिलता, और यहाँ तक कि गवर्नमेंट गौशालाओं में भी नहीं मिलता। तो इसकी जो प्रोसेस है उसको एकदम सरल किया जाए और वो जो आपकी गौशालाएँ हैं उनसे आपको डेटाबेस लेना चाहिए कि देसी गोवंश कितना है, एचएफ कितनी है, जर्सी कितनी है। और मेरा ये है कि देसी गोवंश को सबसे ज़्यादा बढ़ावा मिले।
ਉਧਰ ਐਡਵੋਕੇਟ ਧੀਰਜ ਸ਼ਰਮਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਗਾਂ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਲਈ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਅਤੇ ਗਾਂ ਨੂੰ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਜਾਨਵਰ ਘੋਸ਼ਿਤ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਗਊ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਲਈ ਅੱਗੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ।